तो मैं गया तो इधर सहजाद भाई नाच रितने पूज रहे थे, DJ सेटर अच्छा बज़ राता है, तो अच्छी बात है, बहुत गुड है, पहनत करी है तो उसका फली निलता आदमें को, बहुत पहनत करी सहजाद भाई ना प्रें DJ से टक के उपर, मैंने जैसे इधर गुम मैंने सेट में से धुआ निकलता हूँ, मैं फस्ट टाइम किसी DJ का रिव्यू कर रहा हूँ, मेरी कैपेसेटी सिर्फ दो बेस लगाने की, मैं बड़े बाप का बेटा नहीं हूँ, या मेरे पास फालतू पैसा नहीं है, और किसने नंबर वन आया है, कौन नंबर टू परा, कौन नंबर तीन परा, कौन नंबर चार परा, कौन नंबर पांच परा, ये चुनिंदा ही कमपेटिशन होते हैं किसी यात्रा के, तो उन में से एक नग कमपेटिशन था, अमर और अकेला किंग राजी तो दोस्तों इस कमपेटिशन मुझे, हाँ, अमर और कासाना ये कमपे जो लोग नए है वो सब्सक्राइब कर लो बैल आइकन के बटन को ओल पर क्लिक कर लो आपको नोटीश्यन मिलती रहेंगे दोस्तों गड़ बारिंग दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग एक दम मस ना तो दोस्तों आज की वीडियो ना एक अलागी वीडियो होने वाली है आज से पहले मैंने इस तरह की वीडियो नहीं बनाई है मैं फर्स टाइम किसी डीजे का रिव्यू कर रहा हूं क्योंकि मैं इस चक्कर में नहीं पड़ता कि यह डीजे अच्छा है यह डीजे बुरा है मेरे लिए 2 बेस और 4 बेस वाला भी उतना ही अच्छा है जितना 40 बेस वाला है क्योंकि मेरी कैपेसेटी सिर्फ 2 बेस लगाने की है मैं बड़े बाप का बेटा नहीं हूं या मेरे पास फालतू पैसा नहीं है या मेरे पास कहीं का आया हुआ पैसा नहीं है या यह कहो कि मेरे पास पैसा है ही नहीं मैंने जैसे तैसे करके 2 बेस बनाई है तो मेरे नजर म वो भी उतना important है जितना 20 और 40 बेस वाला है तो इसलिए मैं इस लखड़ी में नहीं पड़ता है यह नंबर बनाया वो नंबर बनाया यह नंबर बनाया मैं नहीं पड़ता मेरा काम है फिल्माना और मेरा काम है पब्लिक के ओपर छोड़ देना पब्लिक किसको पसंद करती है इसको कौन पसंद आता यह पब्लिक करती है मैं कभी डिसाइड निकारता तबकि मैं जानतौं मैंने अभी रिषेंटली अगर बात करूं मैंने बाला जी आत्रा में मैं बिताए हैं और मैं बहुत अच्छे से जानता हूं कौन सा डीजे नहीं बचा लेकिन जो नहीं बचा स मैंने starting में का भाई जो नहीं बजा उन लोगों की इतनी ही वो थी इतना ही विचारों का अच्छा कि लगे वरना मैं बता सकता हूँ कूँ साच्छा बजा कॉन सा बुरा मचा और किस ने number one के रहा है कौन number two के रहा को number three करा number नमबर चार परार को नमबर पांच पराफ मैं पूरी लिश्ट दे सकता हूं आपको एक से दस तक थी लेकिन नहीं दोस्तों सब अच्छे मेरे नजर में सब अच्छे तो आज का रिव्यू करेंगे हैं एक ऐसे डीजे का क्योंकि उस पर सब की नहीं गाती आना उस ती मारलू आप देख हैंगा मैं शॉप पर बैठा हूं और सुबह सुबह मेरी डुटी लग जाती है यहां पर सुबह के टाइम पर उसके बाद प्रमातने काम पर लग जाता हूं आपने के दूसरीं चला जाता हूं तो आज आज का जो रिविउयू करने वाला हूं हो इस पर सब जैसे डीजे उससे भी बैटर असोब भाई है बहुत अच्छे क्योंकि देखो जिन लोग उसे मैं मिल लेता हूं उनको तो मैं पता सकता हूं परसनली बहुत कर सकता हूं मैं जो कोई वह नहीं आता हूं कि ना अनुजभाई की कह देता हूं कि अनुजभाई बहुत अच्छे इतना भी नहीं आता तो ऐसे लोगों की इज्जत की आगरो दोस्तों दिल में बसा करो तो यह तो रही पर्सनल बात अब आ जाते हैं डीजे सट आप यात्रवेबाद तो दोस्तों सब लोगों की निगाई थी अकेला किंग और भिणने की तमना थी सब लोगों की अकेला से वारा competition हो जाए तो मैं बताने वाला हूं कि मैं बाइस्तारी में पहुंच गया तो मैंने सबसे बलाया मंदीर कमिटी दिखाई मंदीर दिखाया उसके बाद मैंने फिर डीजे सेटाप अपने जो जहां था जिन लोगों ने मुझे फोन करकर बुलाया और हाँ पोन करने क अंकल हम आपके साथ गुमना चाहते हैं हमें बठा लू जबकि मैंने मना करा कि तुम्हारे मम्मी पापा क्या कहेंगे यार ऐसे अंजान बच्चे को लेकर मैं कैसे चला जाओ किसी के बच्चे चोट लग जा कुछ लग जाए फिर वहीं पे खड़ ले जाओ हमारी गारंट का थी तो इससे पहले मेरी कभी नहीं थी तो एक तरह से साल भरी हुआ है बंदा वो भी पहली नजर में भागया था बहुत कुड नेचर का फैमिली टॉप क्लास एक नंबर की फैमिली है भाईया है उनके मम्मी पापा चार दुम्हों भी छोटी फैमिली है छोटा परिवा आपका बहुत बहुत शुक्रिया हाथ जोड़ने तो खैर मैं समझता हूं आपके लिए आपके लिए यह से मत जोड़ो लेकिन आपके लिए थम तो दिखाए चकता हूं कि या गुड नेचर के बंदे और आप से मिलके बहुत अच्छा लगा फिर मिलेंगे और हाँ दोस्त क्योंकि मैं कहुँआ तो फिर बात आगे तक जाएगी बहुत तो वहाँ पर मैं उसको कवर करके लाया था उनकी प्रियारी देखा के लाया था फिर दिन में मेरे को वह अकेला किंग कहा मिले रोड पे गुड मंडी वे क्योंकि मैं गुड मंडी में सुभई पहूंच गया मंदीर से दर्शन करने के बाद और मैं वहीं पर जाकर अपनी बुलट पर बैट गया था अपने हाथी पर बैट गया था दो फिर मैं इधर थोड़ा बोड कवर करने लागा तो अकेला किम बहूर रोड पर मिला था जब वह भज रहा था और उसके थोड़ी देर बाद आप का अमर से competition हुआ और आपका चोदरी डीजे से competition हुआ तो मैं इस चीजों में पताने वाला हूं कि जो अकेला किंग था दोस्तों सच में बहुत अच्छा डीजे जैसे मालिक अच्छा ऐसे डीजे भी अच्छा और काफे अच्छी तैयारी करके आया था तो थोड़ी थोड़ी का अच्छा कई गजब का ही बजरा था लेकर इंसिडेंट किसी के साथ भी हो सकता है गहों अमर के साथ competition हुआ नूर करके अमारे वालो झाल बहुत ही मस्त competition हुआ बहुती मस्त competition हुआ और उस competition पे सबकी निगाह थी क्योंकि उससे पहले काफी वीडियो आ चुपी थी काफी प्यान बाजी हो चुपी थी तो निगाहे थी उस पे क्या होगा क्या होगा क्या है तो दोस्तों इस competition मुझे अमार और कसाना यह competition की याद दिलवाई लेकिन बीच में आगया पुलिस परसासन तो यह competition बीच में रुगया नित लंबा competition चल रहा था बहुत लंबा competition चल रहा है competition जैसे कहते है न कि चुनिंदा ही competition होते है किसी यात्रा के तो उन में से एक नग competition था अमार और अकेला किंग राजस्थान वालों के बीच में हुआ और वहां के बाद फिर next step आया बस्ते बस्ते ही चोधरी डीजे के साथ चोधरी डीजे परतापुर सहजाद का है और अशोप बाई राजस्थान वालों का अकेला किंग का वहां पर competition हुआ दोनों के बीच में बहुत अच्छी fight हुई बहुत अच्छी fight हुई जिसे कहना चीना अच्छी fight में से गिंती में से एक fight वो भी थी लेकिन वही पर आने के बाद थोड़ा थोड़ा कुछ गड़़़ होने लेगी तो कुछ गड़़़ होने लेगी उसी होने के बाद competition नमट गया चलो आगे बढ़ गए फिर थोड़ी देर बाद चोदर डीजे फिर पीछे से आता और अके लगिंग साइडन होता उसके बराबर में फिर लगाते हैं competition फिर इस्टार्ट होता लेकिन वह competition थोड़ी सी देर कही हुआ ये कुछ फर्जी यूटूबर बीच में से वीडियो बना में एक तरब चनगर काम को और सेर ये कुछ फर्जी यूटूबर बीच में से वीडियो बना में एक तरब चनगर काम को अर्षेलूर। मेरे को एक बार आई कि मैने एक बार मैं अंदर चला जाओं। मेरे को जिल का बहुत दुख हुआ। मैंने सैट में से धुआ निकलता हुआ। दोस्तो, मैं दंग रहे गया। मैं एक अलग टाइप से सोचता हुआ। अपने मुझ से बढ़ाई की बात नहीं होती। दोस्तो, लेकिन जो जैसा है, मैं वैसा बता हूँ। मेरे को ना, मुहाँ पे एक तम से इतना हुआ। यह यह कह सकतो कि बहुत डीपली दुख हुआ। जैसी मैंने धुआ निकलते था। अरे यार, यह क्या हुआ। लेकिन इलक्त्रोनिक साइटा मैं दोस्तो, पाभी भी कुछ hierarch भी हो सकता हूँ. अ हीओ, कोहीं को निकलता है। सेट में से धुआं. कोई मसीनरी में से तको स्टीकर मैं से बैस में से नहीं निकला. या कोई एंप्लीफार नहीं फुका नहीं हम लोग जब सिस्टम चलाते हैं तो उसमें ऐसे बोर्ड बना के रखते हैं कि किसी को इतना बड़ा धपाल सा बोर्ड होता है इलक्रोनिक बोर्ड जिसमें प्लग लकते हैं सारे जिसमें जला तॉपके मोणा इंध सीकरा है चलाएन जAgांज लाएं लास्ट हो जाता है यह फूब जाता है हमारे चर्जर लगाते हैं मोबाइल कराप हो जाता तो फूप पताना है तो वहाँ पर competition रूप गया, कुछ लोगों ने जसन बनाया, नीचे जो थे लोग, कुछ लोगों ने जसन बनाया, कुछ लोग उदास हो गई, पार्टी को भी बहुत दुखरा दुख हुआ, पार्टी भी उदास हो गई, लेकिन मैं पार्टी से भी कहना चाहता हूँ, कि भा अरेंज नहीं हो पाया, काम नहीं हुआ, तो महाँ से अके लखिंग वापसी मुढ गया, तो मैं ये कहना चाहरा था, कि दो competition हुए पहले, अमर के साथ हुआ, एक चोदर के साथ हुआ, दोनों बहुत बढ़िया competition हुए, बहुत बढ़िया competition हुए, लेकिन incident बाद में हो गया ये तो आपको बहुत अच्छे अच्छे competition, देखने को मिलते दोस्तों, अकेला किंग, सच में ही अपना नाम करके जाता, एक अच्छा है, वो छोड़ दो कि वो नंबर वन आता, नंबर टू आता, नंबर तीन आता, लेकिन मुझफवन अगर में अपना नाम करके जाता, न उसको दुबारा से prepare करेंगे, दुबारा से motivate होंगे, दुबारा से आप लोगों के सामने आएंगे, और fight करेंगे, और अपना नाम करेंगे, ऐसा मेरे को विश्वास है, और ये कोई वो नहीं है, ये दिल से कहा रहा हूं कि दुबारा से आएंगे, चरूर fight करेंगे, और अ चलो जो यह मैं इसलिए कर रहा हूं कि बहुत से लोग हैं जो शुक्त मेरे बात हुई अरे लोगों को नहीं पता था उन लोगों को बता दिया गया जैसे किसी ने बुझा और अकेला किंग का है अरे वो तो चला गया वाफसे चला फुग गया डारेक्ट यह गया लोग फुग गया भाइस सब तो सेट नहीं फुगा था उनका मदर बोर्ड जो होता ना जिसमें पावर सप्लाई होती वो फुग लोग नए है सब्सक्राइब कर लो बैल आइकन के बटन को ओल के किलिक कर लो आपको नोटिश्मेंट मिलती रहें कि दोस्तों दिखाते रहें तो